हेलो, आज हम बनाने वाले हैं बैंगन तवा फ्राई। तो चलिए इसे झटपट से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इन्हें बनाने के लिए हमने दो मीडियम साइज़ के बैंगन लिए हैं। बैंगन हमने धोकर अच्छे से पोंछ लिए हैं। आप चाहे तो इसमें लंबे वाले बैंगन भी ले सकते हैं, लेकिन बस उन्हें लंबाई में काटना है। और ये वाले जो बैंगन हैं, इन्हें हमें गोल गोल सर्कल में काटना है। बैंगन के टुकड़ों को ज़्यादा मोटा या ज़्यादा पतला ना करें। एक साइज़ के स्लाइसेस काटें बिल्कुल इस तरह से। सभी बैंगन को मैंने एक ही शेप में काटना शुरू किया था और इसी तरह से सारे बैंगन काट कर तैयार कर लिए हैं। ये देखिए, ये हमारे सारे बैंगन कट कर तैयार हो चुके हैं। अब बैंगन के लिए हम एक मसाला तैयार करेंगे। सबसे पहले एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लेंगे, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा हींग, स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे और एक नींबू को अच्छे से इसमें निचोड़ देंगे। जब भी आप बनाएं तो इसमें नींबू ज़रूर डालें। नींबू से क्या होगा, ये जो हमारा बैंगन तवा फ्राई है थोड़ा खट्टा सा और चटपटा बनकर तैयार होगा। मसालों में नींबू निचोड़ने के बाद अब हम क्या करेंगे, इन सभी मसालों को अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें दो चम्मच तेल ऐड कर लेंगे। तेल ऐड करने के बाद फिर से इसे अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे। मसाला हमने अपने हाथों की सहायता से अच्छे से मिला लिया है, ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक एक बैंगन के स्लाइसेस को उठाएंगे और इस मसाले को उस पर अच्छे से लगा देंगे। दोनों साइडों से मसाले को अच्छे से लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मसाला लगाकर बैंगन तैयार कर लेंगे और इसी तरह से सभी बैंगन के स्लाइसेस को मसाला लगाकर तैयार कर लेंगे। हमने सभी बैंगन मसाला लगाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। उसके लिए हमने एक पैन लिया है। पैन पे एक चम्मच तेल डाल देंगे और तेल को अच्छे से फैला लेंगे। हम इन्हें कम तेल में बना रहे हैं तो हम ज़्यादा तेल यूज नहीं करेंगे, बस एक या दो चम्मच ही तेल यूज करेंगे। पूरे पैन पे अच्छे से तेल लगा लिया है। अब मैं ये बैंगन इस पे डाल दूँगी। सभी बैंगन को हम पैन पर इसी तरह से रखते जाएंगे।
सभी बैंगन को पैन पे रखने के बाद अब हम इन्हें एक से दो मिनट मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। इन्हें थोड़ा चेक कर लें और जब ये एक साइड से पक जाएँ तो इन्हें पलट दें। बैंगन हमारे एक साइड से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम सभी बैंगन को पलट लेंगे। सभी बैंगन को हम इसी तरह से पलट कर तैयार कर लेंगे। और बैंगन को पलटने के बाद हम फिर से इसे कुछ देर और पकाएँगे। कुछ देर पकने के बाद अब हम इन्हें चेक करेंगे कि ये दूसरी साइड से पका है कि नहीं, लेकिन ये अभी कच्चा है तो थोड़ी देर और पकाएँगे। कुछ देर के बाद ही ये अच्छे से पककर तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से बनके तैयार हुए हैं। ये इतना टेस्टी लगता है कि इन्हें बच्चे भी बहुत आसानी से खा लेते हैं। इन्हें आप किसी भी चटनी या रायते के साथ सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैं इन्हें आज टमाटो केचप के साथ सर्व करूँगी। ये लग गई है हमारी प्लेट। तो कैसी लगी आज की इजी सी रेसिपी, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। वीडियो देखने के लिए सभी को thank you. एक नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।